कोरोना महामारी के चलते लॉकडाउन के बीच सरकार ने अनलॉक वन का ऐलान किया था, जिसकी अवधि 30 जून तक रखी गई थी और अब अनलॉक टू जारी कर दिया गया है। इसको लेकर गाइडलाइन भी जारी हो गई है। आपको बताते हैं कि अनलॉक टू की गाइडलाइन में क्या चीज़ें खुली रहेंगी और किन चीज़ों पर प्रतिबंध जारी रहेगा। गाइडलाइन के तहत 31 जुलाई तक स्कूल और कॉलेज बंद रहेंगे। केंद्र और राज्य सरकार के प्रशिक्षण संस्थान 15 जुलाई से काम शुरू कर सकेंगे। इनके लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बाद में जारी किया जाएगा। Metro rail, cinema hall, gym, swimming pool, entertainment park, theatre, bar, auditorium आदि को अभी भी खोलने की इजाज़त नहीं दी गई है। ये पहले की तरह बंद रहेंगे। इंटरनेशनल फ्लाइट पूर्व की तरह ही बंद रहेंगी। इन यात्राओं के लिए गृह मंत्रालय से परमिशन की आवश्यकता होगी। सामाजिक, राजनीतिक, खेल, मनोरंजन, अकादमिक, सांस्कृतिक, धार्मिक आयोजन को बड़े पैमाने पर करने पर रोक रहेगी। इन गतिविधियों को कब से शुरू किया जा सकता है, इसकी तारीख बाद में बताई जाएगी। रात 10 से सुबह 5 बजे तक लोगों को बाहर निकलने के लिए पूरी तरह से रोक लगी रहेगी। हालांकि इस दौरान ज़रूरी काम, उद्योग इकाइयों में ड्यूटी, राष्ट्रीय और राजमार्गों पर व्यक्तियों के सामानों की आवाजाही, कार्गो की लोडिंग अनलोडिंग जैसी गतिविधियों को छूट दी गई है। कंटेनमेंट इलाकों में 31 जुलाई तक लॉकडाउन जारी रहेगा। यहाँ होने वाली गतिविधियों को जिला प्रशासन अपने स्तर पर तय कर सकेगा कि किस कंटेनमेंट जोन में कितनी और किन सुविधाओं की छूट दी जा सकती है। कंटेनमेंट जोन में सिर्फ मेडिकल और ज़रूरी चीज़ों की ही इजाज़त दी जा सकती है। राज्य का प्रशासन और केंद्र शासित राज्यों का प्रशासन कंटेनमेंट जोन के बाहर की कुछ गतिविधियों को भी अपने हिसाब से रोक लगा सकता है, लेकिन इस दौरान यात्रियों के सामानों की आवाजाही पर किसी प्रकार की रोक नहीं लगाई जाएगी। संधि वाले देशों में सामान के परिवहन पर रोक नहीं लगाई जाएगी। इस तरह की आवाजाही के लिए किसी परमिट की आवश्यकता नहीं रखी गई है। लोगों की यात्रा के लिए श्रमिक स्पेशल ट्रेन, घरेलू विमान यात्रा, विदेश में फंसे यात्रियों को वापस लाना, कुछ विशेष लोगों का विदेश जाना, भारतीय नाविकों का साइन ऑन और साइन ऑफ, ये सब एसओपी के अनुसार ही जारी रहेगा। अनलॉक 2.0 की गाइडलाइन के अनुसार बुजुर्गों, बच्चों और गर्भवती महिलाओं को घर से न निकलने की सलाह दी गई है। स्कूल, कॉलेज, शैक्षणिक संस्थाओं, कोचिंग को अभी खोलने पर मनाही की गई है। वहीं रात 10 से सुबह 5 बजे तक कर्फ्यू जारी रहेगा और इन सभी नियम कायदों के साथ ही नागरिकों को अनलॉक 2 की गाइडलाइन का पालन करना होगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.